अगर जागरित मानों का आजरण है तो उसकी शुरुदार किसके अगरिया प्रशन को यह है कि मान लिए कोई मने शुजागरित हो गया तो जागरित होने के लिए बहुत सारे लोगों ने उनको मदब की होगी तब वो पहुचे होगी तो जागरित होने के बाद क्या करेगा उनको पुसेगा कि वो मना रहेगा जैसे बाबाजी के जीवन के बड़ी चोड़ी से कटना है विवा के संभन पर जब पात होई उन्हों तो उन्हें समझाया, और उन्हें माना नहीं, तो बोले गुरुजी से पुछ लो, जाता ही साथ गुरुजी ने बोल दिया कि तुब को ग्रेश्ट आश्रम ने राइटे बजयता है, अब यदि उसको नहीं कर्माने होते हैं, तो फिर यह दर्शान तो नहीं, परिवार मुद तो वो बहुत सारी घटना है, जिंदिगी में घटती है, यसे बाबाजी बोलते हैं कि ऐसा लगता है कि वहां हमारे सब अभी बावक हैं, अमर कंटक में, जिन्नोंने हमारा पूरा संग्रक्षन किया, यह बोला, एक बार उन्हों ने बताई कि जब भी मेरी दाड़, मैं पूछता था कि कभी आप दाड़ी बढाये थे क्या, वोता है ना कभी-कभी, तो बोले कि नहीं, कभी नहीं बढाये, तो बोले कि यहांपर एक पड़ो, वहांपर एक नहीं परिवार था, था कभी वो कुदी तो अधि वो भी बढ़ा लेते तो वैसा दर्शन नहीं लिख पाते हैं। एक बार हम कहे थे बिहार में, दर्भंगा में, दर्भंगा को ग्यान की नगरी मानते हैं। शंकराचार जी ने जो मंदन मिश्र को इसमें शास्तरात में पराजित किया, ऐसा मान्यत आए कि वहां हुआ वो। तो बाबाजी भी वहां गए, तो वहां चर्चा यह होगी कि शंकराचार भी दक्षन से आये थे बाबाजी भी वहीं से आये। जो पुराने लोग अपने तरीके से सोच के देखते हैं, और वहां भी विद्वान बैठे हुए हैं पहले से ही, तो वहां एक से एक विद्वान थे। तो दो विद्वानों में कैसी बाचीत होती है, मैं बता रहा हूँ। तो वहां के एक विद्वान थे लखन जहा करके, उस समय उनकी आयू असी वर्स थी। अच्छी बढ़िया है। बाबाजी की आयू 77 होगी या 76 होगी। 75 होगी, वह उनकी बाबाजी से पांचे साल बड़े है। तो पहले एक बार मिलने गए, तो मिलने गए तो बाबाजी ने पूछा, कि आपके बारे में तो बहुत सुने हैं, कि आप यती हैं, वह वाइस चांसलर रहे वहां के, और स्वयम खानप बना के खाते रहे, और एक रुपया तंखा लेकर वो पुरा काम किये। तो बाबाजी ने उनसे बोला कि आपके बारे में बहुत सुना हैं, कि आप यती हैं, तपस्वी हैं, विद्वान हैं, वर्तमान में आपकी निष्ठा का क्या सोरूप है जानना चाहता हूँ। उन्होंने बोला कि मैं चातूरवण में विश्वास रखता हूं और प्याज खाने वाले व्यक्ति के हाथ से पानी नहीं पीता हूं वो उस परिवार के हैं जो मानसाहरी परिवार है मनने मानसाहरी शाकाहरी दोनू वहां जो है ब्राह्मन परिवार है और वो ब्राह्मन परिवार मानसाहर करता है उस परिवार से हैं वो लेकिन उन्होंने अपना इंट्रोड़क्शन क्या दिया कि मैं चातूरवरन में विश्वास रखता हूँ और प्याज खाने वाले के हाथ से पानी नहीं पीता हूँ बाबाजी ने अगला लाइन बोला कि चातूरवरन द्वेश से ग्रशित है चातूरवरन विचार द्वेश से ग्रशित है तो उन्होंने कहा कि मैं इसमें सहमत हूँ ठीक है फिर बाबाजी ने बोला कि आपकी फिर निश्ठा का सुरूप का क्या हाल हुआ उन्होंने बोला इसी लिए गाउं में आके बैठ गया हूँ कि अब हम कुछ नहीं कर सकते दो बड़े लोग बात करते हैं कहां पहुचा देते हैं समझ रहे ना उतना बड़ा आदमी ने दो लाइन में माल लिया कि नहीं मैं जो हूँ वो ठीक नहीं तो कैसे बाचेत होती है वो आपको बताता हूँ तो वहां हम गये थे तो वहां पर बाद में फिर मैं भी गया यह 95 में कभी गये थे हम तो डिसमबर में होगा या नौम बर होगा ठंडी होगा डिसमबर ही होगा तो वहां शिविर हो रहा था तो उसमें तीन लोग थे एक चौधरी जी थे वो यंग थे 40 45 या अरली 50 में होंगे वो शिविर ले रहे थे वो दाड़ी रखते थे काले रंकी दाड़ी थी एक का दुक्का उसमें सफेद थे एक सिंधु चाचा गये थे जो बाबाजी से भी 5-6 साल बड़े थे एकदम वाइट कुर्टा वाइट पैजामा वाइट बाल वाइट दाड़ी इतनी लंबी एकदम रिशी हों जैसा उनका पूरा गेटब था और एक बाबाजी थे धोती पहनते थे बन्यन पहनते थे कभी-कभी कुर्टा पहन लेते और दाड़ी वारी कुछ नहीं तो और लोग आये कई जो लोग बैठे थे तीन अलग अलग गोश्टी थी तो बाबा व्यक्ति आये ऐसा देखे तीनों जगा उसके बाद हम से पूछते हैं असली माहत्मा कौन सा है अब जीन की सबसे अच्छी दारी वहां सबसे कम भीड जीन के पास दारी नहीं है उनके पास ज्यादा वीड़ी वह तो कंपियस हो गए तो वो जो बता रहें नहीं जो मेक अप कापड़ा ये बहुत सारी चीजें परंपरा में लोगों ने मदद किया और उससे आए तो उनके परतीश रद्धा हमेशा बनी रही बावा जी का यदि आच्रन देखेंगे बावा जी ने कभी नहीं बोला वहां के बारे में यही काया कि यहां के लोग जो है हमको संग्रक्षन दिये सुप्रीम कोट के चीफ जस्टिस आया थे वेंकटा चल आया जी उन दिनों वो चेर में थे तो उन्होंने माता जी से परिचे कराया बावा जी माता जी को महत्मा कहते थे और यह बोला कि मैंने इनकी संग्रक्षन में साधना किया है हमेशा ही बोलते थे उनके सामने भी यही बोला और हमेशा आपने गुरुजी के बारे में बहुत बड़ा ओपिनियन हमेशा देते रहे एक बार हमने पूछा कि बाबाजी आप से गुरुजी मिलते हैं हां क्या बोलते हैं ठीक कर रहे हूं ठीक है कहीं बढ़ने जो भी काम चल रहा है उनहीके माजगदर्शन में चल रहा है। हमेशा यही बोले। को तो सुम्भीय बैठे और भी लोग बैठे सब सुने ही जो लोग तो हमेशा वो जो श्रद्दा है हमेशा उन्होंने गुरू को बहुत बड़े रूप में ही बोला। वो अधी नहीं करते तो मैं यहां तक नहीं पहुँच पाता, कहीं भटक जाता ऐसे बहुत सारी घटनाए हैं, तो जो जागरित होगा उसको याद रहेगा सारी चीज की किनो ने अमको वदद किया और हम कैसे आगे बढ़े, कहां हम फशकते थे उन्होंने निकाल दिया, तो कृतज्यता हमेशा बना रहेगा उनके परती, श्रद्धा बना रहेगा, गौरव बना रहेगा, यह बना ही रहेगा तो यह जागरित मानों में यह मिटेगा नहीं, कि हम आपके बराबर हो गए, तो हम गले मिलेंगे आओ, या हम आपको गाली देके बात कर सकते हैं, दिवे मानों हो गए हम भी, यह नहीं होगा दिवेमाना हो गए तो अपने गुरू को देखकर वो हमेशा बोलेंगे कि भाई आपके कारण मैं यहां पोंचा वो यही बोलेंगे कि आप मेरे बराबर हो गए वावा भरी खुशी की बात है आप चरम जगा तक पहुँच गए यही बोलेंगे गुरू शिश्य क्या बोलेगा आपने मुझे यहां पोंचा दिया यह बिलाड करना यह मिटेगा जो घट्ना करें ऊट कर दो मिटें नहीं उसी से पहुचे तो जागर्ति के बाद भी यह आशर्ब नहीं मिटे गा हमारे मनों में कई बार बरह मोझ जाता है कि जागृति के बाद हम क्या करेंगे जुन्होंने मदद किया है क्या उनको कोसेंगे या उनको यही बोलेंगे कि तेरे बिना भी मेरा काम चलता तो वो बनाई रहेगा हम लोग क्या करेंगे जो जागरती क्रम में हैं जो अध्यन कर रहे हैं तो हमको भी समय के साथ होगा क्या देरे देरे हमको वो सारी घटनाएं जोड़ेंगी कि कहां कहां हम फंस सकते थे हम निकल गए वो आएगा अभी हम करते क्या हैं अपने आप कोई तो देख रहे हैं वो चीजें जोड़ती जाएगी और बहुत सारी जो दुरगटनाएं हैं वो मिट जाएगी दुरगटनाएं मैं तो हम मन में मान के रखते हैं कि कोई हमसे हमारे साथ द्वेश करता था हमी जब कॉलेज में पढ़ते थे तो हमको लगता था कि टीचर हमसे चड़ता है टीचर हमको फेल करना चाहता है इस आयो में मैं सोचता हूँ कि टीचर चाहता ही नहीं ऐसा teacher चाहता है कि बच्चा जो है निकले नहीं से आगे बढ़े नहीं तो टीचर है माने ऐसा चाहता ही है जबकि हम उससे में क्या मानते थे नहीं नहीं टीचर दबाना चाहता है मही मानता था उने टीचरों के बारे में महीं जो है 25-30 साल के बाद मानता हूँ कि नहीं नहीं यह दुने हमको बढ़ाया, हम गलस सोच देते हैं तो जूकि हम ऐसा सोच पा रहे हैं बाल Less हम में हम आगे बढ़े हैं नहीं तो हम आगे बढ़ने का प्रमान भी नहीं है। तो जो विकास के क्रम में या जागरती के क्रम में जो घटनाय है वो जोड़ जाएंगी यही होना है। और कुछ भी नहीं होगा। तो एक ही प्रशन था ही है वो पूरा हो गया। बाकी दो प्रशन और है जब वहां पर आएंगे तब हम करेंगे। वर्ति के प्रारंब के प्रशन है यह। स्वत्त और स्वतंतरता स्वा क्या है। स्वा मने आत्मा या जीवन। उससे कम में नहीं है। तू अमाने क्या है। व्यवस्था के रूप में। तो मानाव जब व्यवस्था के रूप में जिएगा वो क्या स्वरूप होगा। वो उसका स्वत्तु हुआ। तो कभी भी बानाव है तो नियूंतम वो उसमें स्वधन है। होगा ही होगा नहीं तो मानो हई नी स्वानारी या स्वापुरुष है और दयापूर काज है इस चेज को स्वत्व बोल गए और इसके साथ और आगे चीजे जोड़ें तम ऐस से कम में हो इनी सकता स्वत्व कोई दी नियुन्तम जगह में कहीं पैचानने जाएंगे तो वहीं होगा मालो कोई विवा नहीं किया है मालो वो स्वानारी स्वापुरुष उसका विव ऐसा नहीं है तो क्या करेगा स्वनारी स्वपुरुस वाले संबंद का संमान करेगा यह सही है जो किया है वो सही में है उसको स्विकार करेगा उसको संमान करेगा खुद बहले नहीं किया हूँ लेकिन इसको तो संमान करना ही होगा उसको यह स्वत्तर के रुप में दिखे जाए स्वतंतर्ता क्या है स्वतंतर्ता माने स्व से पूरा तंतरित आत्मा के नुसार बुद्धी बुद्धी के नुसार चित चित के नुसार वृत्ति वृत्ति के नुसार मन हो जाए ये जब प्रमानित होगा तो पूरा आखरी तक प्रमानित होगा तो उसमें पहला भाग स्वत्त तो रहेगा ही, उसके बाद और आगे चीज़ें जुडेंगी, तो स्वतंतरता में स्वत्त तो समाया रहेगा ही, आगे समाय के साथ स्वतंतरता की परिभाशा है, कसको करेंगे? वातसल्य और सहजता, वातसल्य है अभ्यूदय के अर्थ में पोशन संग्रक्षन की निरंतरता, पोशन के बिना वातसल्य नहीं दिखेगा, संग्रक्षन के बिना वातसल्य नहीं दिखेगा, इसको उल्टा करके मैं बोल रहा हूं, या दोनों में से एक तो दिखना ही पड़ संग्रक्षन का मतलब हम थोड़ी सी चर्चा किये थे जैसे एक छोटा सा उधारण देता हूं में बार बार दो चार उधारनी है उसको एकडम कान्टरास्ट वाले हैं जैसे मालली जी डाकू का बच्चा है दाकू का बच्चा को क्या दाकू संग्रक्षन दे पा रहा है उसको हमेशा प्रतार ना जहनना पड़ता है बच्चे को की तु दाकू का बेटा है हमेशा की नहीं इसको संग्रक्षन मिली नीज रहा है लोग उसे उपर शक करते हैं, तो अब वो कितना भी कर ले डाकू, बंदूक से चारो तरफ घेर दे, लेकिन संग्रक्षन नहीं दे सकते, संग्रक्षन क्या है, जहां लोग उसको स्विकार करें, लोग उसको सही दिशा में ले जाने के लिए तयार हो जाएं, लोग उसके जी तो संग्रक्षन देने योग ये कौन है, जो खुद चोरों की तरह छुपके रहा है, वो कैसे कैसे को संग्रक्षन देगा, डाकू आज यहां कल वहां परसो यहां भाग भाग के घूम रहा है, यही है ना उसका जीवन, वो कैसे संग्रक्षन देगा, संभव नहीं है, तो स मैं जी रहा हूँ तो मतलब मेरे चारो तरफ अच्छे लोग है अब वो अच्छे लोग होने के काराण मेरे पास जो चोटा बच्चा है उसको भी वो अच्छे लोग संग्रेक्षन दे रहे है यदि कोई पर धन, पर नारी, पर पुरूसवर, पर पीडा में जी रहे है तो उस के चारो तरफ जीने वाले लोग क्या है जो ऐसा जीना चाह रहे है या जी रहे है वो जहां भी रहेंगे वो किसी को नहीं छोड़ेंगे यह करेंगे क्योंकि कुछ आता नहीं उनकों तो वो संग्रेक्षन दे नहीं पाएगा तो संग्रेक्षन का सवरूप क्या है मैं स वधन में सवणारी सौपरस में र dispי में जी लूँ। मैं सम्बंधों कां निरवा कर लूँ। इसका नाम ही ही संग्रेक्षन है यह करना अपने आप में संग्रक्षान देना है इसके साथ ही वो पूरा एक ग्रुप बनेगा एसोशेशन बनेगा और वो संग्रक्षान देगा तो संग्रक्षान बड़ा फैक्टर है तो जैसे पूशन एक उदारन मैं और बहुत देता हूं कि माल लिजिए एक छोटा बच्चा है उसको चोट लग गई खून बहने लगा उसको देखके उसकी माँ बेहोश हो गई उसकी माँ उसको प्यार करती है कि नहीं करती है क्या बहुत प्यार करती है तब तो बेहोश हो गई दूसरी माँ है चोट लगा खून लगा वो बेहोश नहीं हुई वो उसको डॉक्टर के पास ले गई और उसको ठीक कर लिया वो प्यार करती की प्यार नहीं करती है? प्यार भी करती है, समाधान भी है उसके पास. पहला क्या है? प्यार करती है, समाधान नहीं है. जो सम्मंद को स्विकारत तो लिया है, लेकिन उसको निर्वाह करने का उसमें अब कुबत नहीं है. उस कारण ब्योस होई यह प्यार करने के करन ब्योस नहीं हुई उसका वह बुरा नहीं देह सकती इसलिह ब्योस हो गही है और तीसरी माँ हो सकती है कि कोर लगा चोट लगा तो वो खुदी से ठीक कर देह भब्लस भी नहीं वीखोडी कर आगे वर बेटर है ठीक है तो हम पोशन को कैसे देखेंगे पोशन को जानना इन की पोश onभेपाना है मैं पोशन को नहीं जाना कैसे हज़ा ए Study पोशन के खिलाब कोई जा रहा है तो इसको रोकूंगा ही रोकूंगा उसको समझाओंगा कि भाई आप यह जो कर रहे हैं यह पोशन के खिलाब यह होगा ना पोशन देने का तरीका है तो माता पिता बच्चे को पोशन देते हैं कितने दिन पहले खिलाते हैं, फिर देरे देरे बोलते हैं कि बेटा पानी में नहीं जाया, बेटा ये मत खा, बेटा वो मत खा, ये खा, वो खा, करते रहते हैं, एक समय में बच्चा खुद समझ्जार हो जाता है, क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, सिख जाता है, उस दिन मा की चिंता दूर होती है कि अब ये ठीक समय पे खा लेगा, ठीक समय पे उठ जाएगा, तब तक मा परेशान है, इसका और बड़ा सरूफ है कि वो सौलंबी हो गया, अपना वो पोशन कर लेगा, इतनी उसको अकल आ गई, तो पोशन कहां तक जाएगा, एक बच्चा अपने सौलंबन को प्रमानित कर दें, तब तक उसको पोशन चाहिए, उसके पहले माबाप कैसे त्रिप्त होंगे, होई नहीं सकते, तो पोशन कब प्रमानित होगा, जब वो सौलंबी हो जाएगा, तब मा को लगेगा, पिता को लगेगा कि अब ये पोशन करने योगी हुआ है, सौलंबन प तो भी माबाप को भै लगेगा कि नहीं है, कभी ये गलती कर देगा, तो पोशन प्रमानित होगा कब, 20, 22, 25 साल का कोई समय चाहिए, जहां वो पोशन को समझेगा, अभ्यास करेगा, सौलंबी होगा, और उसका प्रमाना जाएगा, तो ये जो त्रिप्ती है, इसको होने मे पंदरा साल, 20, 25 साल का एक समय चाहिए, जिस दिन वो सौलंबी हो जाएगा, उस दिन उसको माता पता निश्चेत होंगे, उस दिन वो भी तृप्त होगा, उस दिन माता पिता तृप्त होंगे, तो नियाय की घटना कभ होगी, 20 साल, 25 साल के बाद, प्रैक्टिस कब से जिस दिन बच्चा पैदा होगा, उस दिन शायद उसके पहले से, तो हम क्या सोच रहे है, तुरंत बात किये और नयाय हो गया, वह तिर्पती हो गई, ऐसा नहीं होगा भी है, संग्रक्षन और बड़ी चीज, जब तक बच्चा विवहार में सामाजिक नहीं हो, तब तक व संग्रक्षन देने योग नहीं है, और सामाजिक होगा तो मार खाएगा, खाएगा ना, और सामाजिक व्यक्ति की तो पिटाई होगी, यह तो पक्का है ना, हम लोग बहुत बार बोलते हैं कि सही डंग से जियोगे तो समाज जीने नहीं देगा, मेरे हिसाब से उल्टा है, जब तक सही डंग से नहीं जी होगे तब तक समाज जीने नहीं देगा, जब तक कोई परधन करेगा समाज उसको तंग करेगा, जब तक कोई परणारिय परपुरुस करेगा समाज उसको जीने नहीं देगा, जब तक कोई परपीड़ा करेगा समाज उसको जीने नहीं देग उसको एक दिन बाद दिखोके स्वधन में आना पड़ेगा, स्वणारी स्वपरुस में आना पड़ेगा, दयापूर्ण कारी में आना ही पड़ेगा, यह बाद दिता है, समाज में रहोगे तो होगा ही होगा तो विवहार में समाजिक्ता वक्ले प्रमाण आये बिना संघरक्शन संभव नहीं और यदि हो गया तो क्या होगा, चारो तरफ आपके सार, चारो तरफ वही लोग रोंगे जो समाजिक्ता है या समाजिक्ता कुछार है तो पोशन और संग्रक्षन दे पाना वातसल्य है, बेटा, बेटा करके छू दिये उसको, है ना लाड़ प्यार कर दिये संग्रक्षन नहीं है, ठीक हम क्या सोचते हैं संग्रक्षन, छू दिये, लाड़ प्यार कर दिये, बेटा, बेटा बोल दिये, यह नहीं है, शंग्रक्षन वो है वो कब दे पाएंगे जब हमारे पास होगा मैं खुट डर रहा हूँ चोरों की तरह भाग रहा हूँ तो मैं कहा दे पहूंगा? मुझे भोंड रहे हैं मैं कहा दे पहूंगा? मैं जो यो ना यदिफिधाम? पोशेन और संग्रक्षन. देने के लिए कोई शक्षम हो जाए, उसमें जो भाव आएगा, वह आएगा वादसली. वो हयने किसी में नहीं है, तो वादसली आएगा ही नहीं. भाव मने होना, मुझमें है दी होगा, तो अटोमेटीक वादसली आजाएगा. तो मैं कितना भी वात्सहले वात्सहले बोलते रहूं नहीं आएगा, किसी में नहीं आएगा, तो ये अस्थितिक को हिदी मैं अचीव कर लेता हूं, पोशन को और संग्रक्षन को, समझ जाता हूं, उसमें मैं स्थापित हो जाता हूं, तो आटोमेटिक में पोशन और संग्र फिर पूरी प्रक्रिया का नाम फिर वातसल लिए. एक तो है कि हम तर्क पुर्वक समझ लें कि यही आचरन क्यों करना चाहिए. पहला भाग यह है. जैसे मैं ने बोला है कि परधन, परणारी, परपुरुस, परपीडा करेंगे तो समाज मारेगा. उसको एक दिन लग जाएगा कि यह गलत कर रहा हूं. मारेगा ही मारेगा. तो एक स्टेप तो तब पूरा हुआ. उसके बाद दूसरा स्टेप शुरू होगा कि उसको अपने आजने की कोशिस करेगा. और एक दिन वो पूरा हुगा. तो दो भाग हुए. पहला समझना. समझना में भी तार्किक रूप से समझ लेना कि यहाँ यह सही है, यह गलत है. मतलब भास और आभास हो जाए. वो एक स्तर है. भास तो सब कोई है. बदमास को देखके लोग डरता ही है. मतलब भास है उसको. तो भास और फिर आभास. यह दोनों होने के बाद या कुछ लोग तो पहले से ही जी रहा है. आप छोटे बच्चे को देखिए. वो ऐसा नही जगड़ा करते हुए जीता है. कहीं जगड़ा भी करता है तो कहीं उसको भूल भी जाता है अगले बार. मैंने माल लीजे मैंने कोई गल्ती कर लिया और सुशाइट कर लिया. तो क्या हुआ? सॉलूशन थोड़ी है. गल्ती होई किसी ने मेरे हाथ पर तोड़ दिये. ठीके तोड़ दिये. सही तो करना पड़ेगा ना. तो अपने आप गल्ती दूर हो जाते हैं? हाँ भूल जात है? यह याद रहता है कि मैंने गल्ती किया था. अब नहीं करता हूँ. हाँ? समाज? हाँ, समाज भी माफ कर देता है. हाँ, बाद में वही करेंगे. तो वही उसका प्रमान वही है कि बाद में बच्चे कर पाएंगे. यह पूरी पर के लिए बास चले होगी? हाँ. यह वह वी पर कुण गना आगे वाली पी डीगों तो करता ही है नहीं नहीं करता है। मावाज़,"ब को भी सिंहें नहीं करता हैं? ग्यास highest Trным हम भी पर होगी तो करेगा नहीं होगी तो नहीं करेगा. कहीं जिए बारा आवस्ग्ता नहीं होदी तो नहीं करता है. तो अब देसे लिए आजपन किये वाकसले भाव में कमी है और क्या हुआ हमने ट्रेनिंग दिया बहुत लंबा की बेटा घर में रहोगे गाउं में रहोगे तो पिछड़े रहोगे तुमको दिल्ली में जाना है या तुमको अमेरिका में जाना है हम उसके कान में भर भर के भ भर भर के भर भर के उसको बेजे और चला गया चला गया तो हम रो रहे हैं तो पता ही है हम इसको किये हुए है तो यह तो पता होना चाहिए कि जो घर की सफाई है कितना बढ़िया कितने समय लगता है तो हम उसको पोशन संग्रक्षन को सीख नहीं दे रहे हैं उसको कट ओफ कर रखते हैं कुर्सी और टेबिल में बैठो ऐसे ऐसे करते रहो करता है वो विचारा करने के बाद पत्थर बन जाता है जब पत्थर बन जाता है तब फिर हमको लगता है कि देखो क्या हुआ और साथ में नहीं रहना और हमको नहीं करना कोई दूसरा करेगा हमारे बदले, उसको हम पैसे दे देंगे. उससे अधिक वला यह है. मतलब मेरे पास पैसे हैं. तो सेवा करना अच्छा काम नहीं है. यह स्विकार हो गया, फाइनली. यह स्विकार होना चाहिए कि सेवा करना अच्छा काम. यह है अंतर. सेवा करने में सुख है, यह नहीं आया. करने के बाद ही आएगा ना. यह तो नह करना और संग्रक्षन क्रिया को सुविकार करना एक भाग और वह लेक लंबी प्रक्रिया में सुविकार होता है एक दिन में नहीं सुविकार होता है थियोरी कोई पढ़ा दे तो नहीं होता है करने के बाद कुछ होता है और उसके बाद हम करते हैं। बाबा जी को ब्रेन स्टोक आ गया 2014 में, मार्च में। उसके बाद वो खड़े नहीं हो पाते, दो लोगों की ज़रुवत पड़ते थे। तो मेरी बेटी उससे में 8 साल की है, 2006 की है वो। और उसके बाद मैंने एक दिन पूछा की मेरा कौन सा काम तुमको बहुत अच्छा लगता है, सबसे अच्छा लगता है। ऐसे कुछ मैं पूछते रहता हूं। शुरू सही। तो उसने बोला कि तुम बाबाजी को उठाते हो, बैठाते हो, सेवा करते हो, मुझे बहुत अच्छा लगता है। मतलब देखिये, बच्चा देखा कोई चीज को। अच्छा लगा। मतलब बच्चे उसको स्विकार लिया ना किये कोई अच्छी चीज है। सोम भाईया, वो समया वाला शिविर कब हुआ था अच्छोटी में। छे नहीं, छे तो नहीं है। आठ होगा, या नौ होगा? 8 है ना? अक्टोबर महिना करीब होगा या नौमबर? थंडी का समय था वो या अक्टोबर नौमबर है ना? तो देखिये, यह है मार्च में पैदा हुई है छे में, तो तो डेर साल करीब-करीब है वो, है ना? नौमबर है तो डेर साल है, एक साल नौ महिना ऐसा है, वो जो समय था उस समय सोम भहिया शीवर ले रहे थे और हम लोग सब बैठते थे, तो मेरी बेटी छोटी थी, दो दिन वो बरदास्त की, तीसरे दिन मेरे को पूछती है कि तुम कब बोलोगे? तुम में परसों गोली, परसों गोली, शाम को में दर सिला रा था एक चार दिन पहले, तो कुछी कहां लड़ो, मैं वापार लोगे निशे, मैं ता निशे, तुम दिशे विरो, देखो, एक साल, नौ महिने में उसको समझ में आ गया कि शिविर लेना कोई बड़ी चीज, एक, दूसरा, तुम भी लेने योग्यों हो, हम थोचरे बच्चे को समझ में नहीं आता, मेरी पतने ने आज बोलाई कि तुम ज्यादा बोलते हूं। गोपाल भाई बैठे थे अभी, गोपाल भाई बैठे थे तो हमारा बारे में अच्छे से उनको बतायागी है, हमारी बहुत सारी गल्तियां बताई। अभी जैसे क्या बात हुई मैं थोड़ा बता देता हूं, यदि बहुत ज़्यादा आप डिस्टरब नहीं हो तो, मैंने कभी परिवार का ध्यान नहीं दिया, यह बात उन्होंने बोला, नहीं यहां ना अमरकंटक में। तो मैंने बोला कि कैसे हो सकता है, यहां मैं कैसे करूंगा, यहां मैं लेटने के लिए थोड़ी आया हूं, यहां तो काम करने के लिए आया हूं। अमरकंटक की बात, अमरकंटक में गुरू के घर मैं किस लिए गया हूं। मैं सोने गया हूं क्या वहां मेरी मर्यादा है ही नहीं कि मैं सोऊंगा बाबाजी मुझे बेटा बोलते हैं अपने बच्चे जैसा मानते हैं सब मानते हैं लेकिन मैं वो नहीं हूं मैं शिश्य हूं मैं यदी समझ नहीं पाया हो तो समझूगा, यदी समझ गया हो तो फिर उसको प्रमानित करने की कोशिस करना है, वो मेरी मर्यादा है, मैं उससे बाहर नहीं जा सकता, हाँ, मैं वहां गया, मुझे नहीं जाना चाहिए था, यह हो सकता है, लेकिन वहां जाके मैं जो कर रहा वो नहीं करना चाहिए यह बोल नहीं सकते हैं, वह ही किया जो करना चाहिए तो मर्यादा है वो, तो बोली आप तुम से कोई बात नहीं कर सकता है, देखो हमको बोलनहीं नहीं दे रही है गोपाल भाई बठे हैं, पुरी कान इनी के सापने हुई तो छोटे बच्चे भी इस बात को कितनी छोटी आयो में समझ जा रहे हैं कि बड़ी वैलू क्या चीज है देखे ना एक साल नौ महीने की बच्ची को पता चल रहा है इस से दिख कुछ बोलने का नहीं है ना आठ साल की बच्ची को पता चल रहा है कि सेवा करना कोई बहुत बड़ा वैलू है हम किसी जगह पर उसको मिटा रहे हैं यदि मैं उसको उल्टा बोलू हम अपने भाशा से इस से उससे किसी चीज से यह बना दे रहे हैं कि यह चोटी वैलू है हम को दिखने रहा है हमने अंदर मी स्विकार लिया है उसकोम करते हैं अपने आप उसको डिख जाता है कि इन चोटा वेली यह तभी तो पितना जी एम आनFirst तो बच्चों को हम वेली नहीं सिखा पाए, क्याहुंकि हम में सुखाण रही है , कहानी हिए learned में नहीं स्विकार हुआ, इसलिए वो ट्रांसफर नहीं हो रहा है. भाषा में जा रहा है, भाषा में बोल रहा है, हम भी बोल रहा है, वो भी बोल रहा है, और तीसरा भी बोल रहा है, सब बोल रहा है, कर कोई निर रहा है. तो पोशन और संग्रक्षन जो है उसके साथ वातसल्य जुड़ा हुआ है. वातसल्य का जो प्रमान है उसका नाम सहजता है स्पष्टता एवं प्रमानिक्ता व्यभार, रेती, विचार एवं अनुभाव की एक सुत्रता. सरल्ता माने अन्यों में गुरु मुल्यन, माने आपकी अच्छाई को मैं पैचान लेता हूँ, खासकर वो भाग जो मेरे से सुरिष्ट है, कोई चीज मेरे में है, उससे अच्छा आप में दी है, उसको मैं पैचान लूँ, इसका नाम है सरल्ता. ठीक है, ऐसा तो हई नहीं कि सब चीज मेरे में होगा, मेरी चोटी बेटी है, लेकिन कुछ चीज मेरे से अच्छा उसमें हो गई, हर चीज में मैं तो आगे नहीं होंगा ना, किसी से भी. तो ऐसा हर चीज, हर वेक्ति में दिख सकता है, या है ही उसको मैं देख लेता हूँ, यह चीज को कहता है, मुझ में सरल्ता आगई. वो देखने की मेरी ताकत है वो, नहीं देख पाता हूँ, माने मेरी सरल्ता नहीं है. तो सरल्ता वास्ता में क्या है, मेरे जीवन का वो स् जहां मैं अच्छाई को पैशान पारा हूँ. यह इसका नाम सरलता है. सहज्ता. सहज्ता अजी चीज है, जहां प्रामानिक्ता भी है और स्पष्टता भी है. रहस्ते नहीं. मैंने हमारे पास वो हो गया है. हम उसके धारकवार हो गये हैं, उस स्थेती का नाम प्राहमनिक्ता है और स्पष्ट्टता है. तो सरलता पहला स्थेप है. सहज्टा जो है? बड़ा यह आखरी स्थेप है. प्राहमनिक्ता बोलाएं. तो गुरू का गुन हाई है. और सज्टता वसे उपर. सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर देख कर देख किसी ने मेरे लिए मेरी उन्नती के लिए मदद किया हूँ यह कब होता है जब मैं अपनी उन्नती को स्विकार करूंगा ना मेरी उन्नती नहीं हुई है यदि ऐसा मानता हूँ तो करते के कहां से हूँ तो पहला कंडिशन तो यह है कि मैं यह मानू कि मेरी उन्नती हुई है पहला दूसरा इस उन्नती के लिए कोई मेरे को मदद किया है तो अपनी उन्नती को सुविकार करना, पहला भाग, इस उन्नती में यदि किसी में भी थोड़ा भी मदद किया है, उसको पैचान पाता हूं, ये दूसरा, इसका नाम है कृतक्यता, गौरो कोई मेरे से स्रिष्ट है, उसको मैं पैचान लिया, कई बार के आ होता है कि हम लोग मुझे नहीं दिख रहा है। लेकिन एक दिन दूसरी घटना हो जाती है कि उसमें है लेकिन मुझे दिख गया। इसमें परिवर्तन किसमें आया? मुझ में आया। उसमें तो है ये पहले से। मैं पहले से मुचा बेखने वाला हो गिया। महीं विक्सित हो गिया। विक्सित चम्ता को पहचाना माने मैं रख्सित हो गया. इसका एक सुख हुआ मुझे, कि अब मैं अच्छी चीजें देखने लग गया. इस सुख का नाम है गौरो. गौरो मुझे में आ गया क्योंकि मैं स्रेष्ट चीजें को देखने लग गया. अब स्रेश्टता जहां जहां है वहां वहां मुझे दिखने लगीगी क्योंकि वो कॉलिटी में देखने योगी हो गया ठीक है यह क्या हुआ गवरो श्रद्धा इससे और उपर है वो कॉलिटी मुझ में आजाए ऐसा मेरे अंदर इच्छा संकल्प बन जाता है इसका नाम है श्रद्धा आप में कोई अच्छी कॉलिटी पैचान लिया तो गवरो वो कॉलिटी मुझ में आ जाए इसके लिए जो प्रयास है, इसका नाम श्रद्धा। यह जहां रहते हैं, वहां का एक भाशा का एक स्टाइल है, उसमें ऐसा है। मध्यास दर्शन के हिसाब से गौरों का मतलब है जो जागृती वाली इस्तिती में जो उपर हैं, जागृती पूर्णता तक उसको पहचानते तक हमको बार बार गौरों होते रहेगा। मैं आज यहां पर हूँ और यहां को पैचाना तो गवरो होगा, यहां को पैचाना हूँगा तो फिर गवरो होगा, यहां को पैचाना हूँगा, और उपर पैचाना हूँगा, फिर गवरो होगा, यह होते रहेगा, होते रहेगा. माननत्य देव मानविता तक गवरों का क्रम बना रहेगा इसमें सेवच्छ्ट आपने बोला कि वातसल्य का प्रमान बिए उसकता है। वातसल्य देने वाला जो आद्मी होगा कम से कम उसमें संतोस होगा। नहीं तो वाथसेल के लायक आदमी नहीं है व्यभार में सामाजी का और व्युसाई में सौलंबी हुए विना संतोज कहां से है तो वो एक स्टेटस है, एक वक्ती पा जाता है उसके बाद उसमें अपने आव वक्त होता है तो प्रेम तो और बड़ा है जिसमें वातसल्य जिसमें प्रेम है उसमें वातसल्य है। लेकिन ऐसा हो सकता है कि अभी वातसल्य है प्रेम नहीं हुआ है। यह भी एस्टेट हो सकता है। सब्सerson चानले से धी कि शेल डाली नहीं गौहरो तो हो गिया क्योंकि मैंने शर्ष्टता पेचानलिया लेकिन में वैसा बनना अभी नहीं चाह रहلى हूं। तो केवल गाहरो हो यह भी श्रद्दा नहीं है, लेकिन आप में श्रिष्टता है, मैं पैचान लिया, आप में मैं वैसा हो जाओ, वैसा चाहने भी लग गया, इसका नाम फिर श्रद्दा है, यहाँ जो परिभाश्टा लिखी हुई है, मद्द्ध दर्शन में वैसी है. तो जब मैं किसी स्रिष्ट को पहता हूँ, तब उसकी सामझे मेरा दौक्षा है, हो कैसा है? कि हमेसे श्रेष्ट को पहचानें तो भीच्छतो होगा ही, और गोरों भी हो जाएगा, गोरों को वक्त करना ही। Eunji Canada by Anna Mahere टो हमने आप में शरस्षरता पेचानी तो अपने अप सरल हो जाएंगे सरल गा मतलब क्या है स्रल का मतलब अअने को कम बताऊंगा आपको ज्यादा बताऊंगा बारी इसी को बंदना कहे रहे कि आपकी अच्छाही को मैं बोलूंगब आप में अच्छाई है यह अच्छाई है और अपमान मने क्या है आपके में कमियों को बोलते रहूंगा सिंपल गवरों का उल्टा अपमान दूसरों की कमियों को बताते रहना अपमान करना है उसके अच्छाई हो को बताते रहना जो है इसका नाम गौरो है जो अच्छा ही नहीं है वो बोल रहे हो माने चापलूसी है वह सही फीडबेप दे पाना माने वही गौरो ही के अर्थ में होगा ना फीडबेक दोनों प्रकार से हो सकता है अपने से कोई कम जागरित है उसके लिए भी हम कई बार बताते हैं कि आपने अच्छा किया तो वह सम्मान कहलाएगा सुने कहलाएगा वह गौरो नहीं है कि गई पार आचिची चीज है तो समैं गरो भी हो जाएगा गऊरो भी रहेंगा सम्मान भी रहेगा सुमें भी रहेいका ए एचारन देवियमानअ इसे शी हो भात्री ने गार्ट करें देखिये हम कहां अभी घ। multiplied हो रहें यह किसको भार रहे है। किसी का फोटो छपा हुआ है, किसी का नाम चल रहा है, इसको यश मान रहे है, यहां क्या कह रहे हैं, कि मानवीता पून आचरन या वेवस्था में जो भागीदारी है, उसको लोग पैचान ले, वो यश है, तो मेरा यश क्या है, मैंने वेवस्था में कितना भागीदारी किय वह यश हो गया, मैं कितना प्रामानिक हूं, वह यश होगा, अभी क्या सोच रहे हैं हम, फोटो चापा देना, तो व्यवस्था में भागी दारी नहीं किया हूं, फिर क्या यश है मेरा, अनुभा को प्रामानित नहीं किया हूं, तो फिर क्या यश है, नहीं है, तो यश के ल तो रिवस्ता में भागीदारी कोई यश्क है रहे हैं उसी कप्रावानिक्ता कह रहे हैं बाद में हाँ अनुभाव के अनुसार वैभार हो मैं अनुभाव कर रहा हूं सुक्का और किसी को गाली गलोज और अपमानित कर रहा हूं तो अनुभाव के असाब से वैभार नहीं हुआ तो अनुभाव को देखेंगे तो अनुभाव के अनुप नहीं है या फिर अनुभाव नहीं है तो अनुभव व्यवहार में व्यक्त हो. Experience मने इंद्रियों से होने वाला आस्वादन. क्योंकि उस जगह भातिक वाद में स्विकार है नहीं किया गया है कि इंद्रियों से अधिक कुछ होता है. तो पाचों गयान इंद्रियों से जो भी होता है उसको कहते हैं experience. भातिक वाद और आदर्शवाद का अंतर क्या है? जो चीज इंद्रियों से समझ में आता है वही चीज गयान है. बाकि सब illusion है. यह है भातिक वाद. आदर स्वाद क्या है? इंद्रियों से जो समझ में आता है वो सब ब्रह्म है जो इंद्रियों से नहीं समझ में आता है वो ग्यान है और सहस्तित वाद जो चीजें समझ में आती है इंद्रियों के बिना वो चीजें इंद्रियों से वेक्थ हो सकती है इंद्रियों से वेक्थ होगी तो वेवस्था के अर्थ में वेक्थ होती है यह है ज्ञान तीनों में यह मोटा मोटा अंतर है पांचो संवेदनाओं में ही सुख है इसका नाम है बहुतिकवाद पांचो संवेदनाओं में दुख है और इंद्रियों के अलावा कोई सुख है उसको वेक्प नहीं किया जा सकता इसका नाम है आधर्शवाद और यहां इंद्रियों के अलावा जो सुख है उसको इंद्री और शरीर के द्वारा विवस्था के अर्थ में वेक्थ किया जा सकता है यह है आदर्शवाद विवस्था के तुमाद और यहां इंद्री से व्यक्त होगा और इंद्रियों से सम्वेदना होगी इसको स्विकार रहे हैं यह सम्वेदना नियंत्यत रहेंगी व्यवस्ता के महिरेदा जैसे भूक और लोब, दोने में अंतर है, परमपरा में भूक और लोब में कोई अंतर नहीं, भूक माने लोब, आदरश्वादी परमपरा में भूक माने लोब, किसी को भूक लगती है, वो खाना खाता है मैंने राल्ची, उसको भूक लगी की नहीं, यह वान के पूरा शब तो लगेगी ने लोगों को तो भूख लगेगी उतना खा लेना ठीक है उससे अधिक खाना फिर लोग है लोग क्या है भूख से ज्यादा खाना शरीर को बिमार करने तक खाना यह सब लोग है संतान का अर्थ बोथ होना और भरिहार गें है रूख बोथ तुस अधा कोई जैसे क्या पैठानते हैं संतान क्या चीज है संतान मने जागरती के लिए आया है यह स्विकार कर लेते हैं तो जागरती के अर्थ में संग्रक्षन देंगे न की इंद्री को बढ़ावा देने के लिए अभी जैसे ज्यादा प्यार करने का मतलब किया ज्यादा कपड़ा दे दो है ना गाड़ी दे दो उसको हम मानवें की ज्यादा प्यार किया इन्डरी आसक पढ़ए यदि बच्चा इन ढ्री आसक बढ़ रहा है तो उसको चेताना तो पड़ेगा यह पी ठीक नहीं है बोलना होगा किसी commit और इसको व्यवस्त इधि इन्ड्रीहों से अनासकत है बहुत ज्यादा तो भी उसको बोलना पड़ेगा यह ठीक नहीं। वे स्वस्त मनुष्ट के इंद्रियां तो काम करेंगी ना। तो भी बोलना पड़ेगा। अर्थ उसका अर्थ क्या है? संतान का अर्थ का मतलब क्या है? संतान माने एक मानो जन्म लिया है प्रमानित होने के लिए। यह स्विकृति हो जाए, यह है संतान का अर्थ मनुष्ट जो इस धर्ती पर आया है जागरित होने के लिए और जागरिती को प्रमानित करने के लिए। यह मानना के यह समझ नहीं पाएगा, यह जागरित नहीं हो पाएगा, यह कमजोर है यहां हम उसके अंदर गलत जीजे डाल दिये। हमको यह मानना ही पड़ेगा कि इसमें समझने की शकती है। यह उसको जी सकता है। यह सही को प्रमानित करेगा। नेचुरली ये बोल रहे हैं कि ऐसा शरीर है ये कि ये जागरती को प्रमानित कर सकता है इसलिए आया है ये मानोपरमपराबर नहीं तो जिवा वस्ताम पैदा होता तो मिनीमम एक मनिश्य को ये मानना पड़ेगा कि ये जागरत होने के लिए पैदा हुआ है नियून तम है इससे नीचे माने ने सकते आप और जागरती को व्यक्त करने के लिए उसको कोई वस्तु फीड करने का फिर हमारा बनोगा हमारे पास नहीं है तो हम वहां तक पहुचा देंगे कि वो फीड करेगा इतना ही है अभी यह करते है ना माता पिता बच्चों को स्कूल डालते है उसके मूल में क्या है हम नहीं पढ़ा सकते हमारे पास समय नहीं है हमारे पास योग गता नहीं है तो वहां ले जाओ आई करेंगे मूल भाव ही है बच्चा मावाप से जगड़ा करता है गुरुजी से नहीं करता है टीचर से नहीं करता है महब आपके नहीं मानता है, वहाँ पूरी मानता है, इतना फीट करके ही बेजते हैं, तीन चार साल का बच्चा जाता है, उसको ये समझ में आया रहता है, कि यहाँ जगडा नहीं करना है, जगडा करना गलत है, टीचर को कुछ बोल नहीं सकते हैं, इतना वो ले लेता है, उस नहीं तो जाएगा यह नहीं हुआ, श्रेष्ट नहीं सुखा रहेगा तो जाएगा क्यों? टीचर माने बहुत जादा, सारे बच्चे टीचर की एक्टिंग करते हैं, सारे छोटे बच्चे. क्योटे बच्चेंट बच्चे टीचर को सुखार है, तब तो जोटे मिच्चे करी है, आप शेयरोगा जोटे लोगा जोटे तो जोटेड़ी हैं, सारे बच्चे। मेरे ख्याल से यह पूरा चीज